हेलो दोस्तों, जय हिंद, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Saurabh computer पे। आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं एमपीपीबी की तरफ से ग्रुप फोर के लिए जो वैकेंसीज आई है उसके बारे में। जी हाँ फ्रेंड्स, इस वैकेंसी का रूल बुक जारी हो चुका है। आज के वीडियो में मैं आपको इस वैकेंसी से रिलेटेड सारी जानकारी बताने वाला हूँ। सिलेबस के बारे में भी डिस्कस करेंगे, आप हमारे साथ वीडियो में आखिर तक बने रहना। यहाँ पे आप देख सकते हैं मध्य प्रदेश कर्मचारी चयन मंडल भोपाल द्वारा समूह चार के अंतर्गत सहायक ग्रेड थ्री, स्टेनोटाइपिस्ट, शीघ्र लेखक व अन्य पदों की सीधी एवं बैकलॉग भर्ती करवाई जाएगी 2023 में। अब इन वैकेंसी के जो ऑनलाइन फॉर्म है 6 मार्च से चालू हो जाएंगे भराना 2023 में। लास्ट डेट रहने वाली है 20 मार्च। आपको कुछ करेक्शन करना है, कुछ गलत हो जाता है, संशोधन करना है तो आप 25 मार्च तक कर सकते हैं। आपको एग्ज़ाम के लिए बहुत टाइम दिया जा रहा है। आपका जो एग्ज़ाम है 5 अगस्त को होगा, तो आप अच्छे से प्रिपरेशन आराम से कर सकते हैं। फ़ीस के बारे में बात करें फ्रेंड्स तो जनरल वालों की फ़ीस लग रही है अनारक्षित के लिए पाँच सौ रुपये, एस टी, एस सी और ओ बी सी कैटेगरी के लिए फ़ीस लग रही है ढाई सौ रुपये। आगे चलेंगे, बात करेंगे एग्ज़ाम टाइम के बारे में जो बताया गया रूल बुक में। आपका जो एग्ज़ाम है दो शिफ्ट में होगा, दो दो घंटे का टाइम दिया जाएगा आपको। आगे बढ़ते हैं, बात करेंगे सिलेबस के बारे में। आपका सिलेबस आपको एग्जाम में क्या पूछा जाएगा तो सामान्य ज्ञान, सामान्य हिंदी, सामान्य अंग्रेजी, सामान्य गणित, सामान्य कंप्यूटर ज्ञान, सामान्य अभिरुचि, टोटल सौ नंबर के आपका एग्जाम होगा। हंड्रेड मार्क्स का पेपर रहेगा, दो घंटे का टाइम दिया जाएगा आपको। आपका प्रत्येक क्वेश्चन एक अंक का रहेगा, मतलब हर क्वेश्चन के लिए आपको वन नंबर मिलने वाले हैं। आपके सब्जेक्ट आपने देख ही लिए, टोटल आपका हंड्रेड मार्क्स का क्वेश्चन आएगा, हंड्रेड मार्क्स का पेपर होगा, दो घंटे का टाइम रहेगा। आगे बढ़ेंगे, बात करेंगे क्वालिफिकेशन के बारे में। क्वालिफिकेशन के बारे में बात करें फ्रेंड्स तो आपकी जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन मांगा गया है ट्वेल्थ पास मांगा है, उसके साथ आपके पास कंप्यूटर डिप्लोमा होना चाहिए एक साल का। उसके बाद आपके पास सीपीसीटी होना चाहिए हिंदी या इंग्लिश में बीस वर्ड पर मिनट। इसके बाद आगे बढ़ते हैं और बात करेंगे अब हम एज लिमिट के बारे में। एज लिमिट के बारे में बात करें फ्रेंड्स तो आपकी जो मिनिमम एज है अठारह साल मांगी गई है और जो मैक्सिमम एज है चालीस साल। अगर आप एस टी एस सी में आते हैं तो आपको पाँच साल की छूट दी जाएगी और ओ बी सी में आते हैं तो आपको तीन साल की छूट दी जाएगी एज लिमिट में। आगे देख लीजिए आपके आरक्षण प्रतिशत कितना प्रतिशत आरक्षण किसको मिल रहा है, तो अनुसूचित जनजाति को बीस प्रतिशत, अनुसूचित जाति को सोलह प्रतिशत, अन्य पिछड़ा वर्ग को सत्ताईस प्रतिशत और आर्थिक रूप से कमजोर को दस प्रतिशत का आपको आरक्षण मिलने वाला है। इसमें कुल पद की बात करें कितने पदों के लिए वैकेंसी है उसके बारे में टोटल पोस्ट कितने हैं तो मैं आपको बता दूं, सीधी भर्ती, बैकलॉग भर्ती, संविदा भर्ती सभी को मिला के आपके जो टोटल पद है उस दो हज़ार सात सौ सोलह पद है। सत्ताईस सौ सोलह पद बहुत कम नहीं होते फ्रेंड्स, तो आपके पास एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है कि आप सरकारी नौकरी पा सके। इसके बाद हम बात करेंगे किस किस डिपार्टमेंट के लिए वैकेंसी आई हुई है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सबसे पहले दिया गया है निजी सहायक, शीघ्र लेखक, स्टेनोग्राफर, उसके बाद आपका सहायक वर्ग ग्रेड ग्रेड थ्री, फिर आपका स्टेनोटाइपिस्ट, अकाउंटिंग कार्यकर्ता, उघाक पर्यवेक्षक, उप स्वच्छता पर्यवेक्षक, एनिमल फीडर, कंपाउंडर, ग्रंथपाल, लेखपाल, प्लम्बर, तकनीशियन, अलग अलग ऐसे पदों के लिए आपकी वैकेंसी आई हुई है। तो आपके लिए बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी है, आप किसी भी डिपार्टमेंट में सरकारी नौकरी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो आपको फॉर्म ज़रूर से ज़रूर अप्लाई करना चाहिए दोस्तों, बहुत ही अच्छी वैकेंसी है आप सभी के लिए। और ऐसे ही नोटिफिकेशन जाने के लिए हमारे चैनल को Subscribe कर।